Hello everyone, this is प्रभा सिंह, MMUSE music stars academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके किसी भी कॉलेज वाले जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। बहुत डीप हैं थोड़े क्वेश्चन ये, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि पाठ्य रत्न कोश जो है वो किस ग्रंथ से संबंधित है? वृद्धदेशी से, नाट्यशास्त्र से, संगीत राज से या संगीत परिजात से? आपको पता है वृद्धदेशी ग्रंथ जो है मतंग का है, नाट्यशास्त्र भरत का है, संगीत राज महाकार महाराणा कुंभा का, संगीत परिजात जो है वो अहोबल का है। इनमें से पाठ्य रत्न कोश का संबंध आपको बताना है किससे है, तो इसका ऑप्शन क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी, संगीत राज, ठीक है। महाराणा कुंभा का जो संगीत राज है उससे संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने किस कलाकार को सुरश्री की उपाधि से सम्मानित किया था? मोधुबाई कुर्डीकर को किया था, केसरबाई केरकर को किया था, गिरजा देवी को किया था या गंगूबाई हंगल को किया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने सुरश्री की उपाधि से किसको सम्मानित किया था? ये कॉलेज, कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम हुआ है, उस, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। सुरश्री की उपाधि से किसको सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर आएगा बी, केसरबाई केरकर को। ये क्वेश्चन हमारे यूजीसी नेट में भी आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किस संगीतज्ञ ने अंजनी बाई से शिक्षा प्राप्त की थी? गिरजा देवी ने, किशोरी अमोनकर ने, केसरबाई केरकर ने या बेगम अख्तर ने? किस संगीतज्ञ ने अंजनी बाई से शिक्षा प्राप्त की थी? गिरजा देवी ने, किशोरी अमोनकर ने, केसरबाई केरकर ने या बेगम अख्तर ने? इसका आंसर क्या आएगा? Option number C, Kesarbai, sorry option number B, Kishori Amonkar, ठीक है। किशोरी अमोनकर ने अंजनी बाई से शिक्षा ग्रहण की थी। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है। पहला है अमान अली, माणिक वर्मा, राजा भैया पूंछ वाले गोविंद, फैयाज खां, दिलीप चंद्र बेदी, मल्लिका अर्जुन मंसूर, राजशेखर। कौन सा इसमें से सम्मिलित नहीं है? अमान अली नहीं है, राजा भैया पूंछ वाले नहीं है, फैयाज खां नहीं है, मल्लिका अर्जुन मंसूर नहीं है, कौन नहीं है? तो इसका आंसर क्या आएगा? Option number A, Aman Ali जो है ये माणिक वर्मा इससे संबंधित नहीं है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन हमारा फिफ्थ, निम्नलिखित में से इनमें से कौन से पुरस्कार हैं जो एम एस लक्ष्मी और लता मंगेशकर को दोनों को समान रूप से मिले हैं? भारत रत्न मिला है, कालिदास सम्मान मिला है, मैग्सेसे पुरस्कार मिला है या दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला है? इनमें से किसको कौन सा पुरस्कार है जो एम एस सुब्बुलक्ष्मी और लता मंगेशकर दोनों को समान रूप से मिला है? भारत रत्न मिला है, कालिदास सम्मान मिला है, मैग्सेसे पुरस्कार मिला है या दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर क्या आएगा? Option number A, Bharat Ratna जो है आपको पता है दोनों को समान रूप से ही मिला हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकल्प है जो है चतुर्दंडी प्रकृष्ट का जो कि ग्रंथ है वेंकटमुखी का उससे संबंधित नहीं है? इसमें से कौन सा विकल्प जो उनसे संबंधित नहीं है? क्या वो दस अध्याय में विभाजित ग्रंथ है? बहत्तर मेल गणित के आधार पर है क्या उसमें? ताल पर आधारित आठ कुल आठ अलंकार हैं या संगीत परिजात के अनुसार बीस गमक इससे संबंधित नहीं है? कौन सा इससे रिलेटेड नहीं है आपको ये बताना है।
तो इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी, संगीत परिजात के अनुसार 20 गमक इसमें जो है इंक्लूडेड नहीं किए गए हैं, ठीक है, याद रखिएगा आप। अगला क्वेश्चन है, पंडित जसराज जो है वो किस महाराज के दरबार में थे? महाराज जसवंत सिंह साणंद, महाराज उमेद सिंह जोधपुर, महाराज बजेंद्र सिंह मेवात या महाराज सयाजीराव बड़ौदा? क्या होगा इसका आंसर कि पंडित जसराज जो है वो किस महाराजा के दरबार में थे? ये कॉलेज लेक्चरर के एग्ज़ाम्स जो हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन थे। कॉलेज में हुआ था ना एग्ज़ाम, कॉलेज का जो एग्ज़ाम हुआ था उससे रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर क्या आएगा? <clears throat> इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि महाराज उमेद सिंह जो है जोधपुर के, उनके दरबार में थे। अगला क्वेश्चन है कि महर्षि भरत ने नाट्यशास्त्र में कितने ग्राम रागों का उल्लेख किया है? छः का, सात का, पाँच का या आठ का? महर्षि भरत ने नाट्यशास्त्र में कितने ग्राम रागों का उल्लेख किया है? सिक्स का, सेवन का, फाइव का या एट का? महर्षि भरत ने नाट्यशास्त्र में कितने ग्राम रागों का उल्लेख किया है? सिक्स, सेवन, फाइव या एट? ये ग्राम राग का क्वेश्चन तो बहुत इजी है, ज़्यादा टिपिकल है ही नहीं है। महर्षि भरत ने नाट्यशास्त्र में कितने ग्राम रागों का उल्लेख किया है? सिक्स का किया है, सेवन का किया है, फाइव का किया है या एट का किया है? महर्षि भरत ने नाट्यशास्त्र में। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सेवन, ठीक है। और वो सेवन कौन कौन सी है आप लोग कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा नौ, निम्नलिखित में से कौन से ग्रंथकार जो हैं वो किसी की किसी राज्य के राजा भी थे? कौन से हैं वो ग्रंथकार? लोचन है, रामामात्य है, नान्यदेव है या व्यंकटमुखी है? वो किसी राजा किसी राज्य के राज, राजा भी रह चुके हैं। लोचन है, रमामात्य है, नान्यदेव है या व्यंकटमुखी है? कौन से हैं वो आर्टिस्ट जो किसी राज्य के राजा भी रह चुके हैं? तो इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी, नान्यदेव जो हैं वो <coughs> राजा भी रह चुके हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी मध्यम ग्राम की जातियां हैं आपको बताना है। आंध्री है, नंदयंती है, कार्मारवी है या कैशिकी है? कौन सी है? आंध्री है, नंदयंती है, कार्मारवी है या कैशिकी है या फिर सभी हैं? मध्यम ग्राम की जातियाँ, आंध्री, नंदयंती, कार्मारवी, कैशिकी या फिर ये सभी हैं। <clears throat> अगर आपने मध्यम ग्राम या षडज ग्राम की जातियाँ पढ़ी है तो आप ये आराम से इसका आंसर बता सकते हो। सोचिए कौन सा होगा इसका आंसर, आंध्री, नंदयंती, कार्मारवी, कैशिकी या फिर ये सभी। <coughs> क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ई, ये सभी जो हैं मध्यम ग्राम की ही जातियां हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर के अनुसार छह स्वरों से कितने स्वर प्रस्तार बनते हैं? शारंगदेव के अनुसार आपको बताने, फाइव थाउजेंड फोर्टी, पच्चीस सौ, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी या सेवन हंड्रेड फिफ्टी। संगीत रत्नाकर के अनुसार छह स्वरों से कितने स्वर प्रस्तार बनते हैं? Five thousand forty, twenty five hundred, seven twenty या सेवन फिफ्टी। तो इसका आंसर क्या होगा? Option number C, seven twenty बनते हैं छह स्वरों से, अकॉर्डिंग टू शारंगदेव। ओके, अगला क्वेश्चन है कि समय सिद्धांत के अनुसार आपको बताना है कि संधि प्रकाश रागों में निम्नलिखित में से कौन से थाट के राग गाए जाते हैं? भैरव पूर्वी मारवा, भैरव पूर्वी तोड़ी, तोड़ी मारवा खमाज या तोड़ी भैरव भैरवी। समय सिद्धांत के अनुसार आपको बताना है कि संधि प्रकाश रागों में निम्नलिखित में से कौन से थाट के राग गाए जाते हैं? भैरव पूर्वी मारवा, भैरव पूर्वी तोड़ी, तोड़ी मारवा खमाज या तोड़ी Bhairav Bhairavi. What will be the right answer of this questions? <clears throat> क्या होगा इसका आंसर? समय सिद्धांत के अनुसार संधि प्रकाश रागों में, तो इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, भैरव पूर्वी और मारवा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी ताल जो है वो ठुमरी शैली में प्रयुक्त होती है? जत, मत, झुमरा या झंपा। झुमरा जो होती है फोर्टीन बीट की होती है, मत जो होती है वो एटीन बीट की होती है, झंपा जो होती है वो टेन बीट की होती है, जत ताल। कौन सी ताल जो है वो ठुमरी शैली में प्रयुक्त होती है? जत जो है वो सिक्सटीन बीट की होती है, तो कौन सी है वो ताल जो ठुमरी शैली में प्रयुक्त होती है? जत, मत, झुमरा या झंपा। What will be the right answer of this question? So answer is here option number A, जत ताल। ठीक है, ठुमरी शैली में प्रयुक्त होती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस ग्रंथकार पर लोचन के मेल व राग का सर्वाधिक प्रभाव दिखाई पड़ता है? हृदय नारायण देव, श्रीनिवास, सोमनाथ या Damodar Pandit. Who is the that author? Hriday Narayan Dev, Srinivas, Somnath या दामोदर। क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, हृदय नारायण देव जो है उन पर ही लोचन के मेल व राग का सर्वाधिक प्रभाव दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है कि संगीत रत्नाकर में कितने प्रबंधों का उल्लेख हमें मिलता है? One hundred eight, seventy six, ninety six या सेवेंटी फाइव। संगीत रत्नाकर ग्रंथ में हमें कितने प्रबंधों का उल्लेख किया गया है? One hundred eight, seventy six, ninety six या सेवेंटी फाइव। कितने प्रबंधों का उल्लेख हमें मिलता है संगीत रत्नाकर में शारंगदेव के? <clears throat> One hundred eight, seventy six, ninety six या सेवेंटी फाइव? क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी 75। ठीक है, 75 जो है इसका राइट आंसर है। अगला है हमारा क्वेश्चन 16, एलाकरण ढेंकी किसके भेद है? शुद्ध सूट के हैं, सालक सूट प्रबंध के हैं, आलिक्रम के हैं, विपकिरण के हैं। शुद्ध सूट प्रबंध के भेद हैं ये, सालक सूट प्रबंध के हैं, आलिक्रम के हैं या विकिरण के हैं? किसके हैं? एलाकरण ढेकी किसके भेद हैं ये? शुद्ध सूट प्रबंध, सालक सूट प्रबंध, आलिक्रम या विपकिरण? <clears throat> क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ए जो है शुद्ध सूट प्रबंध के आपको पता है एट नाम होते हैं, एलाकरण, ढेकी, वर्तनी, जोमंड, है ना, रासक, एक ताली, है ना। थैंक यू सो मच. अगर आपको ये क्वेश्चन पसंद आए so please like, share and subscribe to my channel. Thank you so much for watch this video. Okay, thank you.